आज हम बात करेंगे सास की सालाओं से भरे जाने वाले प्रिपत्र के संबन में जिसे हम बारसिक परणाम सांखी की पत्रक, संकलन पत्रक या फिर गोजवारा पत्रक के नाम से भी जानते हैं तो आज हम देखेंगे कि इस पत्रक में जानकारी कैसे दर्ज करें साथ ही इस पत्रक को हम कैसे और कहां से डाउनलोड कर सकते हैं जैसे पत्रक की बात करें तो इसमें उपर कुछ समानसी जानकारियां हमें दर्ज करना होता है साथ ही इसमें साला का नाम और साला का जो डाइस कोड है वो हमें अंकित करना होता है तो हमें इसमें अपने साला के छात्रों की जो परिक्षा में समलित हुए हैं उनके ग्रेडिंग की जानकारी दर्ज करना होता है जैसे आप स्क्रीन पर देख रहे हैं कक्षा 1 से 5 बारसिक परिणाम की जानकारी इसमें हमें प्रात्मिक साला की छात्रों की जानकारी दर्ज करना होता है जो कक्षा वार, बालगवालीका वार और इसमें कुल में category wise हमें CC-SD की जानकारी दर्ज करना होता है जैसे इसमें सबसे पहला कॉलम होता है नामंकन तो इसमें कक्छावार हमें नामंकन जो दर संख्या है कक्छावार उसकी जानकारी यहां पर दर्ज करना होता है बालग बाली का बाइस साथ ही next column में मुल्यांकन में समलित तो परिक्षा में जितने छात्र बालग बाली का समलित हुए है उनकी संख्या दर्ज करना होता है और इसके पश्चात इन छात्रों में जो A grade, B grade, C grade, D grade या फिर E grade में छात्र आय हुए है उनकी जानकारी हमें इसमें दर्ज कर देना होता है ठीक इसी प्रकार हमें माद्मिक साला का पिर्पत्र भी फिल करना होता है जैसे आप देखेंगे माद्मिक साला का पिर्पत्र है इसमें तीन कक्षाएं पिर्दसित होती हैं जबकि प्रात्मिक सालाओं में 5 कक्षा इसमें आपको देखने के लिए मिल जाएंगे तो आएए देखते हैं कि इस प्रिपत्र को हम कहां से और कैसे डाउनलोड कर सकते हैं आएए चलते हैं मोबाइल इस्क्रीन पर तो सांखी की पिर्पत्र डाउनलोड करने के लिए सबसे पहले आप जो बीडियो देख रहे हैं इसका description box आपको open करना होगा description box open करने के लिए आपको इस arrow पर आप यहाँ पर एक arrow देख रहे हैं इस arrow पर किलिक करना है जैसे याप arrow पर किलिक करेंगे वीडियो का description box open हो जाएगा जहां आपको एक link दिखाई देगी यहाँ पर लिखा हुआ है कि बारसिक सांखी की प्रपत्र संकलन प्रपत्र डाउनलोड करने के लिए इस link में किलिक करें तो हमें इस link पर किलिक कर देना है link पर किलिक करते ही यहाँ browser में open होने की अनुमाती मांगी जाती है तो आपको किसी भी browser को यहाँ से select कर लेना है browser के select होते ही आप देखेंगे कि जो सांखी की प्रपत्र है वो यहाँ पर प्रदसित होने लगा है अब इसे download करने के लिए आपको in three dots पर किलिक करना है three dots पर किलिक करते ही कुछ सब option यहाँ पर open हो जाएंगे जिसमें एक option आपको दिखाई देगा download का तो आपको इस पर किलिक कर देना है जैसे ही आप download पर किलिक करेंगे आपकी जो file है वो download हो जाएगी तो इस परकार आप बहुत ही असानी से अपनी साला के लिए सांखी की प्रपत्र डाउनलोड कर सकते हैं एथी सांखी की प्रपत्र के संबन में एक बहुत ही महत्पूर्ण जानकारी आसा है जानकारी आपको अच्छी लगी होगी यदि वीडियो पसंद आए तब इसे like, comment और share जरूर करें सांथी चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें थेंक्यू